दोस्तों, आज मैं आपको इस बुक से आठ प्लस आठ यानी कि टोटल सोलह Coil का जो Ceiling Fan का winding data इस बुक में है वो मैं आपको दिखाने और बताने वाला हूं। तो मैं इसके पेज को पलट लेता हूं, पलटने के बाद आपको दिखाता हूं। देखिए, मैंने इसके पेज को पलट दिए हैं। अब आप यहां पर देखिए, यहां पर देखिए, ये है ओरिएंट ओल्ड। देखिए, ओरिएंट ओल्ड Ceiling Fan का winding data है। इसमें टोटल देखिए सोलह Coil बनेगा, देख लीजिए। अब इसके स्टार्टिंग में जो Coil बनेगा वो आठ Coil बनेगा। प्रत्येक Coil में जो है कि सात सौ तीस टन रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो चौंतीस number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके रनिंग में देखिए, रनिंग में भी टोटल आठ Coil बनेगा। प्रत्येक Coil में छह सौ टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो पैंतीस number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके stator की मोटाई देखिए, इसके stator की मोटाई है उनतीस एम एम। अब आप इसके ब्लेड का साइज देखिए, इसके ब्लेड का साइज है अड़तालीस इंच, यानी कि बारह सौ एम एम इसके ब्लेड का साइज है। अब आप इसके winding data को फिर से देख लीजिए। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए G E C old ceiling fan का winding data. देखिए G E C old ceiling fan का winding data है। इसमें भी टोटल सोलह Coil बनेगा। स्टार्टिंग में जो Coil बनेगा वो आठ Coil बनेगा। प्रत्येक Coil में सात सौ पचास टन रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो चौंतीस number S W G copper wire लगेगा। अब इसके रनिंग में देखिए, रनिंग में भी टोटल आठ Coil बनेगा। प्रत्येक Coil में छह सौ पचास टन रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो पैंतीस number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके stator की मोटाई देखिए, इसके stator की मोटाई है इक्कीस एम एम। अब मैं आपको इसके ब्लेड का साइज दिखाता हूं। तो देखिए, इसके ब्लेड का साइज है अड़तालीस इंच, यानी कि बारह सौ एम एम इसके ब्लेड का साइज है। अब आप इसका winding data फिर से देख लीजिए। अब मैं इसके पेज को पलटता हूं और आपको दिखाता हूं कि इधर कौन सा Ceiling Fan का winding data है। तो आप यहां पर देखिए, ये है क्राउन Ceiling Fan का winding data. इसमें भी टोटल सोलह Coil बनेगा। स्टार्टिंग में जो Coil बनेगा वो आठ Coil बनेगा।
प्रत्येक coil में 640 टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 34 number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके रनिंग में देखिए, रनिंग में भी टोटल आठ coil बनेगा। प्रत्येक coil में 630 टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 34 number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके stator की मोटाई देखिए, इसके stator की मोटाई है 26 एम एम। अब मैं आपको इसके ब्लेड का साइज दिखाता हूं तो इसके ब्लेड का साइज है 48 इंच, यानी कि 1200 एम एम इसके ब्लेड का साइज है। अब इसका winding data आप फिर से देख लीजिए। अब आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है ये अशोका Ceiling Fan का winding data. इसमें भी टोटल 16 coil बनेगा। इसके स्टार्टिंग में जो coil बनेगा वो आठ coil बनेगा। प्रत्येक coil में 650 टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 35 number S W G copper wire लगेगा। अब आप यहाँ पर देखिए, रनिंग में जो coil बनेगा वो आठ coil बनेगा। प्रत्येक coil में छः सौ पैंसठ टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो चौंतीस number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके stator की मोटाई देखिए, इसके stator का मोटाई है 24 एम एम। अब मैं आपको इसके ब्लेड का साइज़ दिखाता हूं तो इसके ब्लेड का साइज़ है 48 इंच, यानी कि 1200 एम एम इसके ब्लेड का साइज़ है। अब आप इसका winding data फिर से देख लीजिए। अब मैं इसके पेज को पलटता हूं और आपको दिखाता हूं कि इधर कौन सा Ceiling Fan का winding data है। तो देखिए, इधर है cool home old ceiling fan का winding data. देखिए, cool home old ceiling fan का winding data, इसमें भी टोटल 16 coil बनेगा। स्टार्टिंग में टोटल जो है कि आठ coil बनेगा। प्रत्येक coil में 650 टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 35 number S W G copper wire लगेगा। अब इसके रनिंग में भी टोटल आठ coil बनेगा। प्रत्येक coil में 600 टर्न रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 35 number S W G copper wire लगेगा। अब आप यहाँ पर देखिए, इसके stator की जो मोटाई है वो है 25 एम एम। अब मैं आपको इसके ब्लेड का साइज दिखाता हूँ तो इसके ब्लेड का साइज है छप्पन इंच, यानी कि 1400 एम एम इसके ब्लेड का साइज है। अब मैं इसके winding data को फिर से आपको दिखा देता हूँ, देख लीजिए। अब आप इधर देखिए, इधर है G E C old ceiling fan का winding data. इसमें भी टोटल 16 coil बनेगा। स्टार्टिंग में जो coil बनेगा वो आठ coil बनेगा। प्रत्येक coil में जो है कि 660 टन रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 35 number S W G copper wire लगेगा। अब इसके रनिंग में देखिए, रनिंग में टोटल आठ coil बनेगा।
प्रत्येक Coil में जो है कि 650 टन रहेगा और इसमें जो कॉपर वायर लगेगा वो 35 number S W G copper wire लगेगा। अब आप इसके जो है कि stator की मोटाई देखिए, इसके stator की मोटाई है 25 एम एम। अब आप इसके ब्लेड का साइज देखिए, इसके ब्लेड का साइज है छप्पन इंच, यानी कि 1400 एम एम इसके ब्लेड का साइज है। अब इसका winding data आप फिर से देख लीजिए। तो दोस्तों इस बुक में जो आठ प्लस आठ यानी कि सोलह Coil का जो ceiling Fan का winding data था वो मैंने आपको दिखा दिया और बता दिया।